हाई स्टुडेंस चलो आज अभी करते हैं एक्ससाइस 1.4 राइट क्वेशन नम्बर वान विदाट एक्चुली पर्फॉर्मिंग दा लॉंग दिविशन मेथड स्टेट वेदर दा फॉलोविंग रैशनल नम्बर हैव तर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सप्रेशन और नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल रिपीटिंग डेसिमल एक्सप्रेशन पहले तो यह समझ लेते हैं टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सप्रेशन कब आता है रैट पहले बाद है लेट उस टेक पी अपॉन क्यू इस रैशनल नम्बर right where q is not equal to 0 ये दिया हुआ है right now if q is q जो है is in the form of 2 raise to m r and 5 raise to n मतला इसके जो factors है क्योंके वो 2 raise to m और 5 raise to n where m and n are integers right then then p upon q is a terminating decimal expression terminating then p upon q is terminating decimal expression right देख लिजे है ये 2 upon 7 ले लिजे 7 जो है क्यों है बरबर it is not in the form of 2 raise to 2 or 5 का factor कोई नहीं है so it is not in the form of 2 raise to 2 power m or 5 raise to n therefore it is non-terminating repeating decimal expression non-terminating repeating decimal expression और अगर ये जगे पर अगर आपका ऐसा होता तो 2 raise to 4 आप देखे ये वाला form है 2 raise to m over 5 raise to n कैसे मैं बता देता हूं right 2 power 1 है 5 का power 0 रख लो तो ये form आ गया it is in the form of 2 raise to 1 5 raise to 0 and therefore it is a decimal expression क्या जाएगा decimal expression terminating form okay तो ये पहले समझ लेते हैं I hope आपका concept clear हो गया simple logic है आप लोग को बच्चों को बता दूँ आपको सिर्फ q जो है denominator में क्या है वो ये देखना है के 2 का factor है या 5 का factor है अगर सिर्फ 2 का factor होगा तो 5 0 हो जाएगा अगर 5 का factor है तो 2 0 ले लेने का power में और आपका factorization हो जाएगा तो it is in the form of 2 m or 5 therefore it is a terminating decimal expression लिख देना है अगर उसमें से कोई और एक कोई भी number है 7 add हो गया 3 add हो गया then it becomes a non-terminating repeating decimal expression easy enough let us go for sums ओके चालो हमारा पहला number sum क्या है first number का sum है 13 upon 3 1 times 13 upon 3 1 2 5 right सबसे पहले आपको क्या करना है 3 1 2 5 का factors जोन लो 5 5 6 are 30 30 5 2s are 10 5 5s are 5 1s are 1 2s are 10 5 5 2 5 5 5 5 5 1 यहां पर देखे यार 13 upon 3 1 2 5 को 5 power 5 लेगता हूँ और 2 2 वाला पावर को क्या लिग दिने का 0 right तो बस यह ही चाहिए हमको therefore it is here therefore here q is in the form of 2 raise to M 5 raise to N where right and hence hence 13 upon 3 1 2 5 is क्या जाएगा non is a terminating decimal expression terminating terminating decimal expression understood all of them बस इतना ही है आपको खाली यह ढूड़ना है कि यह 5 raise to M और 2 raise to N यह वाला फॉर्म में है के नहीं और आपको लिग देना है ओके अगर नहीं है तो रिपीटिंग वाला नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग बस ओके लेट्स गो तो दी नेक्स सेकंड नमबर का सम है 17 upon 8 राइट चलो यह 8 is equal to 2 into 2 into 2 simple है लिख लिख लिजे 17 upon 8 8 को मैं लिखूंगा 2 power क्यों और यहाँ पे 5 का power क्या ले सकता हूँ 0 तो यह 8 is in the form of 2 raise to m 5 raise to n right 2 raise to 3 5 raise to 0 right therefore 17 upon 8 is terminating decimal decimal expression right हो गया सेकंड नमबर वैसे ही अभी थार्ड ट्राइ करते हैं थार्ड है 64 455 455 का पहले आप यह ले लिजे 455 का फैक्टर यहां पहले लिखके दें तो 455 5 9 जा 5 बन्जा यह क्या एगा 7 3 13 1 यह क्या अगया 5 7 13 455 is not in the form of 455 is equal to 5 का 1 7 का 1 13 का 1 is not in the form of 2 raise to m 5 raise to n hence 64 455 is a non-terminating repeating decimal non-terminating repeating decimal okay आपको खली यह लिखना है बस यह सम तो आपको खली इतना ही ढूड़ना है 2 raise to n और 4 raise to m वाला form में है के नहीं अगर नहीं है तुरत not लिख देने का अगर है तो यह लिखना है बस राइट हमारा नेक्स सम है 15 upon 1600 है यहां ले लेते हैं यार 1600 इस इकोल टू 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 जा 4 4 टू जा 8 8 टू जा 16 मार बर 100 का कैसे करेंगे 100 का 2 5 जा 10 25 जा 100 25 जा 25 जा 25 जा 25 जा तो 2 255 जेके 2 तू जा 4 4 तू जा 2 जा 4 4 जा 8 8 जा 16 16 जा 32 32 जा 64 64 इंटू 25 100 25 जा 6 150, 160 जा जाचर जा 6 का 5 जा नहा है जा जा 5 झा 7 2 जा 5 जा 8 जा लेते हैं or 5 का 2 जा 2 जा 20 जा 2 जा का 25 जा 5 जा 5 जा खेब लेतें सी 10 जा 6 जा 3 जा 600 फ Germścią क्देंगे is is will have terminating decimal expression decimal expression okay done next sum let's see fifth number ka sum hai 29 upon 343 29 upon 343 343 right here 343 is equal to 7 7 the 49 49 7 the 343 baro baro 7 ka cube hai therefore here is equal to 7 ka cube hai 2 bhi nahi hai 5 bhi nahi hai it is not in the form 2 raise to n 5 raise to m therefore 29 upon 343 is a we will have we will have we will have non-terminating decimal repeating decimal expression repeating decimal expression okay this is the thing okay this is the thing 5 raise to 2 is a 5 raise to 2 is a 5 raise to 2 is a will have will have terminating decimal expression terminating decimal expression terminating decimal expression okay okay easy easy enough right next 7 number 7 abh yaan pe dekhi yaan be ready made diya hai lekin 7 na da hai hai it is not in the form it is not in the form 2 raise to 2 and 5 2 raise to n and 5 raise to 1 here 2 raise to 2 5 raise to 7 and 7 raise to 5 is not in the form 2 raise to n 5 raise to m therefore 129 129 2 raise to 2 5 raise to 7 5 raise to 7 7 raise to 5 is a non-terminating easy enough we will have right we will have non-terminating repeating decimal expression repeating decimal expression decimal expression okay I hope you are getting easy enough both easy chapter hai yye or yye exercise bhe easy thaw right 7 tuk hai abhi 8 or 9 sum abhi solve students yye sum me jera dhekhiye 6 upon 15 ko pae ka sa lich saka 2 3 the 6 5 3 the 15 3 3 cut ho gya 2 upon 5 abhi yye sum ka mujhe dekha na hai check karna hai here 5 is the form 2 raise to n 5 raise to m right ok therefore 6 upon 15 is will have terminating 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 decimal expression ok abh next up 35 upon 50 here 50 is equal to 50 is equal to 5 2 5 5 5 whatever hai aur yye dono form hai 2 ka 1 aur 5 ka 2 here 50 is in the form of 2 raise to n 5 raise to m 2 raise to n therefore 35 50 is is will have is terminating terminating decimal expression ok ok this is the thing last number abhi dekha hai hai 77 upon 210 here 210 kese lekheng hai right right 2 3 7 7 7 3 ta 21 aur 21 10 ta 5 5 2 raise to 1 3 raise to 1 7 raise to 1 or 5 raise to 1 lekheng it is not in the form 2 raise to n 5 raise to m therefore 77 upon 210 will have non-terminating right non-terminating in repeating decimal expression ok i hope question number 1 amara hoer ho ga hai aur aapko samajh padha ho ga right let's go to question number 2 students question number 2 write down the decimal expansion of those rational numbers in question 1 above which have terminating decimal expansions now for me let us see right first number first number 13 upon 3125 5 13 upon 3125 को कैसे लिखेंगे पहले तुम हमने जो 3125 का आप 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 5 five रो सिखना है तो बही चीठ अब ही यहापर आपको क्या करना है decimal form में बनाना है जितना power 5 को है उसको हमको 2 raised to n और 5 raised to m form में करना है तो 2 कभी उसी multiply कर दो 5 raised to 5 है तो 2 raised to 5 को ऊपर नीचे multiply करो right multiplying with multiplying denominator and numerator by 2 raise to 5 right let us see 13 upon into 2 raise to 5 upon 5 raise to 5 into 2 raise to 5 okay इसका answer क्या आएगा देखे जिरा 13 यह कितना आएगा 2 का 2 to the 4, 4 to the 8, 8 to the 16 16 to the 32 और इसका क्या आएगा देखे 5 raise to 32 3 1 2 5 को 32 से multiply करतो 2 5 the 10, 1 2 to the 4, 5 2 1 the 2, 2 3 the 6 3 5 the 15 1 3 to the 6, 7 3 वर the 3 3 3 the 9 0, 10 10, 10 10 बस आपको यहीं लाना है हमको डिनोमिनेटर में 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 और उपर आएगा आएगा करके देखे 32 सा 26 2 33 सा 39 39, 39 और यह 42 अपर 1, 2, 3, 4, 5 आप इसको कैसे लिखेंगे 0.00426 decimal form आपको समझ पड़ा है नीचे हमें 10, 100, 1000, 10,000, Lack 10 के पावर में लिखे आना है बस उसके लिए आप 2 से multiply करो या 5 करो ultimately हमको 2N और 5N का जोड़ी बनाना है और equal करना है so that you get numerator in the 10 form ओके let's start question number next हमारा next sum है second one 17 upon 8 अब 17 upon 8 कैसे लिखेंगे 17 upon 2 का cube यहापे देखेंगे power 3 है अभी मैंने बता रहा था 2 का power 3 होगा तो किस से multiply करेंगे 5 का power 3 multiplying by 5 power cube with numerator and and denominator right this will get 17 2 raise to 3 5 raise to 3 और यहापे उकोड भी आजाएगा 5 raise to 3 right this will give 17 into 125 125 और 8 कितना हो जाएगा 8 5 जाएगा 8 5 जा 40 4 8 जा 16 22 8 1 जा 8 10 1000 आ गया right अभी आपे multiply कर जिए 17 1 2 5 17 13 35 3 7 2 जा 14 17 17 17 17 18 18 12 125 5 12 1 11 12 2125 15 upon 1000 12 12 12 12 12 12 12 12 12 यह, understood, खाली आपको यह logic समझा है, 2 raise to cube आया तो 5 raise to cube से multiply करना है, 2 raise to 4 आया तो 5 raise to 4 से multiply करना है, और अगर 5 raise to cube आया तो 2 raise to cube से multiply करना है, बस 2 और 5 का formula क्या आना है, ओके, हमारा नेक्स सब, फॉर्थ नमबर, 15 upon 1600, right, 15 upon 1600 कौम कैसे दिख सकते हैं, 15 upon 2 power 4, into 10 power square, यह अपका है, अभी देखे 2 power 4, 10 का square तो अल्रेडी है, 2 का खाली problem है, तो इसको आम हैसा लेख सकते हैं, 15, 4 upon 2 power 4, 5 power 4, 10 raise to square, that will give 5 power 4, multiplying by 5 power 4 on both the side, numerator and denominator, बस आपको इतना ही करना है, right, 15 upon 15 into 5 power 4, नीचे भी आजाएगा, आप बताएगे, अब क्या करना है, that is 15, 5 power 4 क्या आएगा, 5, 25, 125 और 6, 25, अपोर ये कितना हो जाएगा, 10 raise to 4 और 10 raise to 2, this we will get 15, 5's are 75, 7, 15, 2's are 30, 37, 3, 90, 93, 10 raise to 4 और 2 कितना हो जाएगा, 10 raise to 6, अब देखे 10 raise to 6 मतलब, 0.009375, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 power, this is the way you have to do the sum, okay, I hope आपको समझ पढ़ रहा है, और अगर कुछ क्या रही है तो पूछ लेना आप, okay, next sum, ये हो गया, 4th हो गया, अब आएगा, 5th, 6th, right, that is 23 upon 2 power 3, 5 power 2, already यहापे तो 2 और 5 के फॉर्म में है, लेकिन फूड़ा सा रखे, यहापे Q फॉर्म में है, यहापे square फॉर्म में है, तो आपको, उसको solve करना पढ़ेगा, तो 23, 2 power 3, 5 power 2, अभी 5 कितना का पढ़ रहा है, 1, तो multiplying on both the sides, numerator and denominator, right, तो यहापे क्या आजाएगा, 23, 5 to the 15, 1, 5 to the 10, 11, upon, यह कितना हो जाएगा, 10 raise to cube, that you will get 0.115, पस, prove, easy है ने सर, बस, solve कर दे जाओ, I hope आप लोग का confidence आगया होगा, अब हो सके, इसको pause करके, आप खुद करके देखे, right, अब हमारा next sum है, 6 upon 15, right, that is, 8, 6 upon 15, 6 upon 15 को कैसे लिखेंगे, बताइए, 6 upon 15 is equal to, 2, 3 the 6, 5, 3 the 15, 3, 3, 3, cut हो गया, 2 upon 5, लेकिन, मुझे यहाँ पर क्या चाहिए, 5 है, तो दोनों बाजू, 2 से multiply करतो, that is, 4 upon 10, that is, 0.4, easy है, right, हमको कुछ भी करके, आपको, उसका series में लिखे आना है, यहाँ पर यह 3 था, तो उसको cut कर दिये, नीचे 2 और 5 का form में लिखे आगे, उसको 10 form में चेंज के और आपको decimal point डाल देना है, right, next, last sum, that is, 9 number, 35 upon 50, very easy देखे, 35, 50, 52 है, दोनों का उपर नीचे लिबरेटर नीचे से multiply करती है, क्यों, क्योंकि 100 लाना है, तो 70 upon 100, तो 0.70, और this way, we have solved question number 2, okay, यह solved हो गया, बाकी सारे जो sums है, अगर आपको notebook में teachers को बताने के लिए, वो करना है, क्योंकि एक्जाम में इस तरह नहीं पुछेंगे, एक्जाम में आपको numbers दे देंगे, और decimal form में बताने का बोलेंगे, लेकिन यह question यह exercise है, इसलिए ब in their decimal form, तो इस तरह आपको बता देना है, understood, बाकी जो हो सका, तो बाकी सारे समसम्ने जो है, वो solve कर दी, let's go to the next question, students, अभी question number 3, let us see, the following real numbers have decimal expansion as given below, in each case decide whether they are rational and P of Q form or not, and if they are, then what can be said about the prime factor of Q, सबसे पहले, 43.123456789, अब आज इस number को हम कैसे लिख सकते हैं, 43.123456789, इसे मैं इस तरह लिख सकता हूँ, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 6, 7, 8, 9, right, P upon Q form आगया, is equal to P upon Q form, right, तो आपको लिखना है, the given number is, the given number is, number is rational, is rational, add Q form में दिखे, ये कौँचा है, this is Q form is, is equal to, here, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, right, 10 raise to 9, इसको कैसे लिख सकता हूँ, therefore, therefore, it is having terminating decimal expansion, right, बस आपको खले इतना है लिखने का, it is in the Q form, the Q form is, 2 raise to n and 5 raise to n, और अगर आपको ये लिखना है, तो ये भी लिख सकते है, it is having terminating decimal expansion, now, आप क्या पुछा लोने, के, what can you say about the prime factors, prime factors तो आई गिया है, prime factors कौन से है, 2 raise to 9, 5 raise to 9, बस, that's all, this is your first sum, easy है ना, खले आपको इतना ही सॉन करना है, जो पूछा है उसका जवाब देना है, okay, चलो, question number 2, और next sum, 0.1201, 2, 000, 12, 4 0, बस ये देखे अब, 12, 1 0 आएगा, 12, 2 0, 3 0, इस तरह बढ़ते जाएगा, इस आर, इस नाइदर, terminating, और, नोर, non-terminating, repeating, एक्पंशन, बस, आपकांसर हो गया, ना repeat हो रहा है, बरोबर है, और ना non-terminating है, terminate तो कई हो इने रहा है, तो इस लिए, नाइदर, terminating, और non-terminating, repeating, expansion, repeat नहीं हो रहा है, right, okay, question number 3, और last में, आपको ये लिखना है, it is not a rational number, पहली बात हो, rational number, okay, simple logic है, क्योंकि P upon Q form में हम लिखना ही सकते है, इसलिए it is not a rational number, next question, यहाँ पहर देखिए, right, all of them look here, the question is 43.123456, और यहाँ पहर बार डाला है, मतलब ये repeating है, तो the number is, 43.123456789, feel, 123456789, dot dot dot, ये रिपना है, यहाँ लिखना है, therefore, तो the number is, non-terminating, but repeating expansion right is a repeating expansion it is a repeating abh isse kya karayenge हम लोग चलो यह वाले method से sum karayenge हम लोग let let 43.123456789 9 is equal to x right अब यहाँ पे जितना है point है उतना अब को multiply कर देने का तो यहाँ पे रग लेते हैं 43 12345 this is equation number 1 6789 123456789 is equal to x into 10 raise to 9 आएगा क्या आएगा x into 10 raise to 9 right इससे multiply कर देने का अगर 2 digit का है तो 100 से multiply करना है 3 digit से होका तो 3 यह already हम लोग ने 9 standard में किया हुआ है ओके तो यह जो चीज है उससे multiply करना है next अब यह इसको क्या करना है इसको क्या करना है फर्स्ट को इक्वेशन नॉमर 1 को subtracting equation 1 from 2 क्या मिलेगा हमको पताइए यहाँ पर करके दिखते हैं 43.123456789 राइट 1 2 3 4 5 6 7 8 9 तो यहाँ पर क्या हो जाएगा इसको हम लोग अगर माइनस करते हैं तो 4 3 1 2 3 4 5 7 6 4 6 7 इसको जब हम subtract करेंगे इस तरह आपको subtract करना है तो यह आपको मिलेगा 4 3 1 2 3 4 5 6 7 4 6 और यह हो जाएगा इस पार जो हो जाएगा 1 इसमें से माइनस होगा तो 1 माइनस होगा तो हो जाएगा 9 9 क्योंकि क्या है यह 10 raised to 9 में से 1 X चला जाएगा तो हो जाएगा 3 4 5 6 7 8 और यह 9 इन्टो X is equal to 4 3 1 2 3 4 5 6 7 4 6 therefore X is equal to 4 3 1 2 3 4 5 6 7 4 6 upon 1 2 3 4 5 6 7 8 9 इस तरह डालना है तो इस आपर फॉर्म बट यू कन सी अगर हम लोग इसको deduct कट भी करते हैं तो यह 3 का factor है therefore यह आपर लिखो therefore the Q is not is the 2 raised to n 5 raised to m form यह आपको लिख देना है this is your answer यह rational number है बरोबर है non-terminating और repeating ओला है and Q is not in the form of 2 raised to n 5 क्योंकि नीचे जह है 9 आ रहा है 9 3 का multiple में आता है 2 और 5 में नहीं आता है तो you have to write this way okay so this way our exercise is over I hope you understood इसे 2-3 बार देखिए pause करके एक बार practice करके देखिए आपको आज आएगा right और जितना practice करोगे उतना अच्छा है अगर आपको कोई query है please write to me comment box में लिखे और I will get back to you okay तो till that bye bye for the day